यह फाइव स्पीड फारवर्ड गेह रहा है और साथ में रिवर्स गेह रहा है यानि टोटल इसके अंदर छे गेह रहा है यह होता है रेडियेटर जब भी गाड़ी गरम होती है कभी भी आपने इसको उपन नहीं कर ला आटोमेडिक ट्रास्मिशन और एक मैनूर लेकिन उससे पहले मैं आपके एक दो बाते बताता चलूं कि यार गाड़ियों में ट्रास्मिशन की बेसिक दो टैबبة ही है अबहुत सी ऐसी गलतिया करें जोक Серव तो शुरू करते हैं आज की वीडियो अच्छा तो आपने सबसे पहले गाड़ी का पानी चेक करना है पानी किसा चेक करना है यह लगा हुए इससे बॉनेट ओपन हो जाता है यहां पे करके एक नचोटा सा होता है बटन यह वला इसकी मदद से बॉनेट ओपन हो जाता है यह राड होता है जिसकी मदद से यह बॉनेट है यह अपनी जगा पर टिक जाता है अच्छा यह होता है रेडियेटर जब भी गाड़ी गरम होती है कभी भी आपने इसको ओपन नहीं करना और यह इंजन कूलन्ट ओनली यहां पर आप कूलन्ट या साधा पानी जो भी होता है इसमें डाल सकते हैं यह इन दोनों का आपने वाटर लेवल पूरा करना है उसके बाद आजाता है इंजन आइल यह मैं आपको चेक करा आपना यह इस तक आएल होना चाहिए इसका मतलब है कि आपकी गाड़ी का ओए ओके है अभी तो मैंने कुछा इस्सा पेले इसका चेंज कराया तो इसमीन इ अंदर करके इसके उपर एक क्लंप होता है उसमें टाइट हो जाता है जाके यह अब यह टाइट अपने लेगा पर दूसरी चीज आती है इसका ब्रेक ओल ठीक है अभी अपने पूरे लेवल पे यहां साइट से भी आपको पता चल जाएगा इस लेवल पे होना चाहिए ब् चैंपो को मिक्स कर लेते हैं यह अंदर आपको जहाँ भी नजर आ रही होगी तो यह जो विंट सिक्रीन है यहां से पानी जाता है विंट सिक्रीन साफ करने के लिए अच्छा उसके बाद यह आजाती गाड़ी की बैटरी यह अपने महीने में एक अधी बार ना नट्स इन हम इसको निचे करें उसके बाद आती है गाड़ी की डिगी के अंदर टायर चेंजिंग केट यह टायर होता है और यह जैक है और यह पानना है जिसके साथ यह नट स्टाइड ओपनेर और इसकी मदद से आप इसको अपलिफ्ट कर सकते हैं और यह नट कहलें इसको क्लंप कह तो मैं किसी और वीडियो में बताऊंगा आपको टायर प्रोपर उपन करने के बाद गाड़ी के अंदर बैठते हुए सबसे पहला काम आपने लगानी है सीट वेल्ट इस तरह करके यह इंगनेशन सूच से है ठीक है अब यह की अंदर है गाड़ी के तो इस वज़े से यह बीड़ी तो यह फर्स टेप पर इसका यह फर्स टेप मले फस्ट पर सिर्फ और सिर्फ आपका मिल्टी मीडिया ओन होता है ठीक है उसके लावा कोई चीज़ ओन नहीं होती यह उफ है उसके बाद यह पारकिंग लैंप और यह हैड लाइट और अगर आप हाइबीम करना च खास तोर पर मोटरवे पर इसी तरह यूज होता है कि आप मोटरवे पर गाड़ी चला रहे हैं तो आपने अगली गाड़ी से रस्ता लेना है आप हारन नहीं बजाएंगे बलके आप यह वाली जगा ठीक है तो यहां पर आपने इसको दुबाना है और यह देखें में भी दिन का वकत है चाहिद इतना कोई खास नजर नहीं लेकिन यहां पर आपको नजर आएगा देखिएगा यह बल्कि अपर भी आ रहे हैं हम डोगी को आ रहे हैं तो यह इसका डिपर है अच्छा उसके बाद यह इदली साइड पर है तो यह जनाब साब हमारे पास आजाता है यह मिस्ट है ठीक है यह वाइपर नहीं जो फ्रेंट वाले यह वाले जो वाइपर है ठीक है फ्रेंट से क्रीन के यह उसके लिए है ठीक है तो इस पे सिरफ एक दफा चलता है इस पे बहुत ही नॉर्मल स्पीड में इस पे लो स्पीड पे और सबसे जो लास्ट वाला स्ट यहां से नजर आएगा हाई पे तो हाई पे बहुत ज्यादा तेजी के साथ यह काम केटा है अच्छा उसके बाद यह आ जाता है इनफो टेर्मेंट सिस्टम हर गाड़ी के डिफरेंट होता है कईयों में इसके अंदर एल सेडी लगी होती है ठीक है उसके बाद आजाता है यह वला system अच्छा इसका जो purpose जाना main ये कि अभ यह देखें यह इस टाइम driving seat के उंपर है driving seat mood पे है like यह जो friend grille नहीं यह वली यह वली और वह वली उसके उंपर यह हवा देगा ठीक है उसके बाद यह फ्रेंट पे यह चारों और साथ में जो निचले foot वाली जगह है यहां से भी हवा देएगा ठीक है उसके बाद ये ओनली 4-foot नीचे ऑला जिस है उसके अन्दर हवा देएगा इसके अंदर क्या है कि फ्रंट वाली जो psycha है उसके ओपर देगा हवा और उसके बाद ये वाली पॉइंट है ना ये सबसे फिट है खास तोर पे सर्दियों के लिए सर्दियों में क्या होता है कि आपकी विंड से क्रीना मिस्ट ओने लग जाती नमी आ जाती है तो आपने इसको इस वाले पॉइंट पर कर देना है ठीक है उसके बाद ये ओनली फॉर फ्रेंड ग्रिल ठीक ह और इसका मतलब है बाएर की जो हवा है गाड़ी के अंदर आएगी ठीक है नॉर्मली इसको बंदी रखना चाहिए क्योंके गाड़ी के अंदर जब बाएर की डेस्ट आती है तो उससे ये होता है कि गाड़ी का जो अंदर काफी ज़्यादा मटी हो जाती है ठीक है जो के ब पिल्कुल नॉर्मल वाला जो होता है तो उसके बाद यहां पर गाड़ी का हिटर होन जाता है ठीक है अब यह के यह किसाद्ट हम हम ओन करते हैं तो उसके यह फैन है और यह 1, 2, 3, 4 यह AC के जो होते हैं पॉइंट्स होते हैं AC के स्पेड तेस्ट करने के लिए कम करने के लिए यूज होता है अच्छा यह किसली है यह वोला पॉइंट है जो पिछली जो बैक से क्रीन है ना इसके उपर आपको नजर आ रहे होंगे लाइन सी बिल्कुल बरीक बरीक सी लाइन सी जो है तो होता ही है कि बैक से क्रीन जब मिस्ट हो जाई है उसके उपर नमी आजए तो हम लोग क्या करते हैं इस वाले बटन को ओन कर देते हैं अच्छा उसके बाद यह एस ही कह है उसके बाद और ओवराल यही मतलब कि होता है मेel चीज़ेज घर गाड़ी के इंदर मतलब कर इसका कई जज़ गाड़ों में फान की इदर स्पीड़ आ जाती है क्या गाड़ों में क्लामेट कंट्रॉल आ जाता है तो यह सारी हर गाड़ी के अपनी थाप से होती है गाड़ियां जो है ना like diver racer होगी उसके बाद एक दो और गाड़ियां मैंने देखी था जो reverse वाला गेर है वो यहां पे clip सा लगा होता है आप उसको उठाते हैं और first gear की जगा लगा देते हैं तो वो उनका यहां पे गर के होता है मैं picture लगाँगा आपको उससे अंदाजा हो जाएगा तो यह सीन है अच्छा यह हो गया अब आते हम अपनी असल चीज के उपर की गाड़ी के अंदर हम बैटे हैं तो उसके बाद हमने क्या करना है सीट बैल तो हमने पहले लगा ली थी आपको पता है उसके बाद हम गाड़ी का अगर स्टेरिंग अड़जस्टेबल है तो आप गाड़ी का स्टेरिंग अड़जस्ट कर सकते हैं लाइक इसको उपर भी कर सकते हैं और मीचे भी कर सकते हैं डिपेंड अपन आपकी जो आम की ह करना है वो भी मैं आपको बिताता तो यह तरीक है कि गाड़ी को अगर आपने गाड़ी की seat adjust करनी है तो इस राड़ को आपने ऊपर की जुप करना है आगे करने है पिछे करने है इसको दुबादे गए आप सार कर सकते हैं अच्छा उसके बाद आता है ये वह भला dive अब ये अपने गोश देखने हैं लाएक ये इस स्वाइब सीड की पूजीशन restsए इंदर नैंट को एम उस अफाटन कर सकते हैं पीछय li और इसको जहान पर आपने सैटिंग करना है super के लिए इसकी सेटिंग कर सकते हैं एक और इंपोर्टन चीज जो कि गाड़ी के अंदर बैठते हुए आपको पता होनी चाहिए वह है मिरर की एड़ेस्ट्मेंट गाड़ी में कुल तकरिबन एक दो तीसरा और यह चौता ठीक है यह सारे के सारे मिरर होते हैं गाड़ी के अंदर तो इस मिरर को आपने पुजिशन इसना सेट करनी है कि यह जो बैक शिश है ना पूरा आपको विउव आए इसके अंदर ठीक है अभी मैं भी आ रहा हूँ अच्छा उसके इलावा इस मिरर को टोःटे की पुरी की पुरा करसर है जिसाग जोइस्टिक होती हे लेफ्ट Así अब ये देखिएगा यह लेफ्ट जा रहा है और यह राइट आ रहा है ठीक है इसको अपने अपने साब से सेट कर लेना है अब हम गाड़ी को स्टार्ट करते हुए सबसे पहले आपने फर्स के उपर जैसी आप आते हैं फर्स वाले एक नेशन के उपर तो इस पर सिरफ और सिरफ मल्टी मीडिया होन होता है सेकंड वाले पर गाड़ी की उपर यह सारे की जो भी इसके सेंसर है एर बैग है चेक लाइट है ब्रेक है स्टेरिंग है इसका मतलब है ठीक है उसके बाद यह इसकी आवरेज लिखी आ रही है तकरिबन 16 साथ 17 के करीब इसकी आवरेज है ट्रॉल के साब से 12 किलो मेटर और ट्रिब बी के उपर 1540 किलो मेटर और टोटल एक लाग चोबिस जार 377 किलो मेटर गाड़ी चाहल सुकी है तो यह सारी इसकी इंफोमेशन है और नीचे इसके क्लॉक नजर आ रहा है स्पीडो मेटर के साब से तो गाड़ी को स्टार्ट करने से पहले मैं को के लगाते लॉक गता सब्सक्राइब आजोatisf जो कि सरफ मार देते हैं जो कि इंतहा फाงति कंगर के इंफ फ्योल प्रेसर ऊप्रोपर बंचे और आप पिर गाड़ी को स्टार्ट करें मैं सिर्फ सिर्फ इतना सा देना है उसके बाद गारी स्टार्ट इंपने तो यह गारी स तो जब आपने गाड़ी चलानी है तो make sure ये करना है आपके speedometer पे किसी भी किसम का कोई भी निशान ना आ रहा हो हम गाड़ी को start करते हैं गाड़ी को चलाते हैं अच्छा इस चीज को समझना सबसे important है ठीक है ये जो है ये race है उसके बाद ये brake है और ये clutch है ठीक है जितनी भी आपने shifting करनी है गेर की तो आपने clutch दुबाके करनी है उसके बाद ये brake और ये race अगर आप इसको उल्टी ABC के तो पर भी अगर आप इसको याद रखना चाहिए जैसे किस तरह ABC यूरू होती है ABC यानि right to left जाती है तो आपने इसको उल्टा करना है ABC यापने left to right जान करने के बाद सबसे मेन चीज आती है वह आती है गेर ट्रांस्मिशन गेर ट्रांस्मिशन के उपर आप देख सकते हैं इसके उपर है फर्स्ट गेर सेकंड थर्ड फॉर्थ फिफ्ट और ये reverse तो अब ये गाड़ी न्यूटल पर है न्यूटल का मतलब होता है इसके उपर को कर दो इसके में दोनों पर यूज़ करने पड़ते हैं जो यह पर फॉट है इसको आपने सिर्फ सिरफ क्लच के लिए यूज़ करने है और यहां से अपने फिर्स गेर को लगा देना है टॉप राइट कॉर्नर पे जो होगा ये फिर्स गेर गाड़ी का लग चुके है अब यहां पर बहुत से लोग गलती करते हैं क्या है कि क्लच को यकदम चोड़ते हैं साथ में रेस देना शुरू कर देते हैं तो जिससे गाड़ भी बंद हो जाती है आपने सबसे पहले क्लच को चोड़ना है ठीक है जितना पॉसिबल हो सकता है उसके बाद फिर आपने रेस की त पर आपने सेकंड गेर शिफ्ट कर लेना इस तरह और फिर क्लच होड़ देना अपने और जो भी गेर शिफ्ट करना गेर डाउन करना गेर आपने कम करना ज्यादा करना उसके लिए अपने क्लच का इस्तमाल जरूर करना तो उस क्लच को दुबाद गेर शिफ्ट करने के बा गाड़ी को चलाने का अब ये दूसरा गेर है तो कलच दुबा के आपने ठर्ड गेर की तरफ उसका जो गेर लिवर है उसको करना है और उसी तरह कलच ओडने के बाद आपने एकसिलेटर पर पाउं रख लेना है और ब्रेक दुबाते हुए कोशिश ये करनी है कि जो आपका पाउं है ना वो ब्रेक को बड़ा स्मूथली करें लाइक आपने एक दम से ब्रेक नी लगानी और जिस बंदे को ब्रेक लगानी आजाती है वो बंदा इजी ली ड्राइवर अच्छा बन जाता है अच्छा अब गाड़ी के अंदर जो रस्ता लेना है आपने एक तॉप जो है इसको प्रेस करना है और साथ ही आपने इसको यह बोटम लेफ्ट के अंदर आ जाना है तो यह आर भी लिखा हुए ठीक है और यह अपने हैंड ब्रेक को निचे किया और यह गाड़ी आपकी पीछे जा रही है ठीक है और पीछे आपने इस शीशे की मदद से उन देखना है अब जिसला मैं इस लेन में आ रहा हूं तो इस लेन में आने से पहले मैंने अपने लेफ्ट साइट पर देख्या है कि कोई गाड़ी तो नहीं हा रही इसी तरह राइट साइट पर देख्या है यह वीडियो मैंने बनाई है मैनुवल ट्रास्मिशन पर और इंश श्याला नेक्स वीडियो के साथ आपकी खितन्त में हाजिर होंगे तब तक के लिए अपना खियाल रखिएगा अल्ला हाफिज